अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। jkneethub Examstudy YouTube channel पर आज हम jammu and kashmir में bopee की तरफ से जो सीट मैट्रिक्स अभी तक जो लॉगिन करके हमें पता चलता है, क्योंकि सभी नोटिस बोर्ड में हर एक इसे डाउनलोड नहीं कर पा रहा है, तो आप सबसे हम नीट 2020 के लिए जो bopee की तरफ से सीट मैट्रिक्स यहाँ पर शो हो रहा है वो हम आप सबसे शेयर करना चाहते हैं। यहाँ पर इस वीडियो में हम नंबर ऑफ़ seats मुख्तलिफ़ जो भी कैटेगरीज़ हैं jammu and kashmir में MBBS की जितनी भी seats हैं और BDS की भी, वो हम आप सबसे शेयर करेंगे। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बात करें हम तो टोटल seats, जैसा कि सबसे फर्स्ट नंबर पे बात करें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में टोटल 180 seats हैं, जिसमें ओपन मेरिट और कैटेगरीज में डिवाइड की गई seats हैं। सबसे पहले हम ओपन मेरिट की बात करेंगे। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में 36 मेल seats हैं, फीमेल के लिए 36 हैं ओपन मेरिट के लिए। एससी के लिए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में 7 seats और फीमेल की यहाँ पर एससी की 7 seats, एसटीजीबी की 6 और यहाँ पर मेल्स की, बॉयज़ की और यहाँ पर गर्ल्स की जो है वो भी आपके सामने यहाँ पर 5 seats है। देखिए यहाँ पर जो है एसटी लेह और कारगिल के लिए यहाँ पर 0 0 seats आ रही हैं, क्योंकि इन कैंडिडेट्स की जो है वो काउंसलिंग सेकंड राउंड में होगी और यहाँ पर अभी तक जो सीट मैट्रिक्स है इसमें नहीं मेंशन, ठीक है। इसीलिए टोटल जो है वन, जो 180 में से 167 seats हैं जो टोटल, मीन्स जो बाकी बची हुई seats हैं वो इन कैटेगरीज की हैं जो कि अभी मेंशन नहीं है इसमें। तो टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं बाकी जो भी कैटेगरीज हैं उनमें यहाँ पर आरबीए की बात करें तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में बॉयज़ के लिए 17 seats हैं, गर्ल्स के लिए 18 seats हैं, ठीक है ना। उसी तरह एएलसी की बात करें तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जो जम्मू है उसमें मेल्स के लिए 4 seats, बॉयज़ की 4 seats हैं एएलसी में और गर्ल्स की फोर, टू seats हैं एएलसी में। सीडीपी में बॉयज़ की 3 seats हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में और फीमेल्स की 3 seats हैं। एसपी कैटेगरी मेल्स की 3 seats हैं और 1 फीमेल सीट। जेकेपीएम की सिर्फ एक फीमेल सीट है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में। ईडब्ल्यूएस की 8 seats हैं मेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए 7 seats हैं।
ई डब्ल्यू एस के लिए टोटल जो seats हमारे सामने यहाँ पर जो है वो हम आपसे शेयर करेंगे वीडियो के एंड में। वीडियो को पूरा देखिएगा, और भी चीज़ें हमने डिस्कस करनी है कि टोटल कितनी seats हैं किसी कैटेगरी के अंडर। तो आने वाले जो कैंडिडेट्स हैं जो 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए यहाँ पर काफ़ी हेल्प उनको मिलेगी। उनको पता चल जाएगा कि हमें कितना स्कोर करना है। वो कट ऑफ जो है वो भी ऑफिशियली कट ऑफ जो है वो भी, क्योंकि जो लिस्ट बन के आएगी वो भी हम शेयर करेंगे और इस तरह से भी तो वो गैस हो जाएगा। लेकिन अब seats का जो है वो आपको पता चल जाएगा यहाँ पर seats कितनी हैं। उसी तरह फिर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर में भी आप देख सकते हैं जो है नंबर ऑफ़ seats डिवाइड की गई हैं। अगर हम बात करें ओपन मेरिट की 37 बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए 36 हैं। एस टी जी बी की बात करें तो यहाँ पर मेल्स के लिए जो है 5 seats हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर में, गर्ल्स के लिए 6 seats हैं। उसी तरह फिर आगे बात करें अगर एस टी ओ या फिर ओ एस सी की बात करें जिसमें ओ बी सी भी आती है तो 2 seats हैं बॉयज़ की मेडिकल कॉलेज श्रीनगर में और 1 सीट है गर्ल्स के लिए। तो टोटल यहाँ पर अगर हम seats की बात करें, आप आप ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो हम अब चलते हैं टोटल seats की तरफ के कितनी seats जो हैं वो यहाँ पर हैं, बॉयज़ गर्ल्स जो है वो अलग अलग कॉलेजेस में या फिर पूरी कैटेगरी की कितनी seats हैं, ठीक है ना। अब आगे जो है इसमें आप देख सकते हैं सभी seats का उसी के अब ये seats जो हैं सपोज़ यहाँ पर अगर बात करें तो थर्टी सिक्स, तो वो उसी हिसाब से थर्टी सिक्स जो है टॉपर जो होंगे या फिर मार्क्स के हिसाब से वो स्कोर्स जो है वो उनके बेसिस पर जो कट ऑफ बनेगा, ठीक है ना। तो अब चलते हैं हम टोटल कितनी seats हैं उसकी तरफ। Seats category wise Jammu and Kashmir में MBBS की कितनी seats हैं कैटेगरी वाइज हम आपसे शेयर करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ओपन मेरिट की बात करें तो बॉयज़ के लिए एज़ पर जो हमने अभी seat matrix देखा उसके हिसाब से बॉयज़ की 219 आ रही हैं seats, गर्ल्स के लिए 224 seats हैं। आरबीए के लिए बॉयज़ की 97 seats आ रही हैं और गर्ल्स के लिए 99 seats हैं, जिसमें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डोडा की seats जो हैं वो इंक्लूड है। ऐड करने के बाद ये seats बनती हैं। एज़ पर रिजर्वेशन 20%, जो कि जम्मू कश्मीर में अब इसके बाद 20% रिजर्वेशन नहीं रहेगी। 2020 में आखिरी ये जो है वो रिजर्वेशन की परसेंटेज है। आगे से आरबीए की seats कम हो जाएंगी 2021 से, तो ये लास्ट इतनी ज़्यादा seats हैं। एसटीजीबी के लिए बॉयज़ की 30 seats हैं, गर्ल्स की 30 seats. ALC actual line of control boys की 14 seats हैं, गर्ल्स की 15 seats. EWS category में बॉयज़ की 25 seats हैं, गर्ल्स की 24। ओएससी में बॉयज़ की 9 seats हैं, गर्ल्स के लिए 10 seats हैं। सीडीबी के लिए बॉयज़ 15 seats हैं, गर्ल्स 15 seats हैं। एससी के लिए बॉयज़ 40 seats हैं, गर्ल्स के लिए 40 seats हैं।
जेकेपीएम की फाइव seats हैं, गर्ल्स के लिए फोर seats हैं। ये टोटल कैटेगरीज अभी तक जो सीट मैट्रिक्स शो हो रहा था लॉगिन करने के बाद उसके हिसाब से टोटल seats इस तरह से डिवाइड हो रही हैं। ये सभी colleges में टोटल कैटेगरीज वाइज बॉयज़ और गर्ल्स में जो seats डिवाइड हैं। नेक्स्ट ईयर जो है वो एक कैटेगरी ऐसी है जिसकी रिजर्वेशन सेम रहने वाली है, बाकी रिजर्वेशन चेंज हो जाएगी। एससी की बात करें एट परसेंट ही रहेगी, seats इंक्रीज़ हो जाएंगी एसटीजीबी में मे बी, क्योंकि टेन टेन परसेंट रिजर्वेशन है आगे। एएलसी के लिए भी seats इंक्रीज़ हो सकती हैं, एएलसी फोर परसेंट है, लेकिन ओएससी वहीं ओएससी कैटेगरी भी ऐड हो रही है तो मे बी सेम रह सकती हैं। तो ये seats थी, सीट मैट्रिक्स जो आपके सामने आ चुका है, इससे गेस कर सकते हैं कट ऑफ क्या रहेगा, ठीक है ना। तो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आ रहे हैं दोस्तों आप सबके लिए, तब तक के लिए वेट कीजिए और मिलते हैं हम अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, बी हैप्पी। और काउंसलिंग जो है वो शुरू है, आज लास्ट डेट है, यानी कि जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो तीस तीन दिसंबर दो हज़ार बीस ऑनलाइन काउंसलिंग हो रही है, जो लेह और कारगिल को छोड़ के और जो पीडब्ल्यूडी जो कैटेगरी है उसको छोड़ के ऑनलाइन काउंसलिंग हो रही है। तो सभी ऐसे कैंडिडेट जो अपने प्रेफरेंसेस दे चुके होंगे, अगर नहीं तो आज लास्ट डेट है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो आगे के लिए यहाँ पर नेक्स्ट प्रोसीजर है उसके लिए अलग से नोटिस आएगा और डेट्स आएंगी, तो आयुष कोर्सेज़ के लिए वो एक प्रोसेस अलग से शुरू होगा। प्रिपेयर रहिए, जितने भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन की है, डॉक्यूमेंट वेरीफाई किए हैं, अब वो जो है वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे सभी जो भी काउंसलिंग है। नीट 2021 वाले स्टूडेंट्स अपने प्रिपरेशन जो है वो अच्छे से रखिए, ठीक है। सो हम मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय।